कल हमने पढ़ा था प्रिपोजीशन ओफ प्लेस या पोजीशन या लोकेशन के बारे में पढ़ा था ना देख पार है प्लेस सर जी कुछ चीजे हम आपको दिखाना चाहते हैं कि आप देखना चाहते हैं देखें, preposition of place का एक list दिया हुआ है, कि ये सारे words preposition of place कहे जाते हैं, कौन सारे, गौर से देखें, above, around, at, behind, below, beside, between, far away from, in, in back of, in the back of, in front of, in the front of, in the middle of, inside, near, next to, on, on top of, outside, और under, इतने सारे जो prepositions हैं, इनको prepositions of place या position भी कह सकते हैं, prepositions of position, टिक है, तस्वीरों के सारे, आपको इन prepositions को हमें हाँ पढ़ाने की कुशिश कर रहे हैं, क्या आप पढ़ने की कोशिश करेंगे, नहीं करेंगे, बहुत अच्छी बात, शाबाश, ठीक है, देखिए, हम यहाँ देख रहे हैं, कुछ किताबे हैं, और एक कप है, किताबे कहा हैं, कप के बगल में, तो हम बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं, कि the books are beside the cup, हम लोग इसके जगा ये भी बोल सकते हैं, the books are next to the cup, हम लोग ये भी बोल सकते हैं, कि the books are near the cup, तो ये वाला हालात आपको लाइफ में कहीं भी दिख जाए, तो आप इस हालात के लिए इतीनों में से कोई भी preposition यूज़ कर सकते हैं, अब यहां देखिए, किताबे कहां हैं, दोनों side cup हैं और cup के बीच में हैं, तो between, कल हमने ये चीज़ सिखाई थी, आपको दिखाया था, अब यहां किताबे कहां हैं, कब से काफी दूरी पर हैं, गोर से देखिए, तो जब दूरी पर कोई चीज़ है, तो far away from का यूज़ करते हैं, बिहार is far away from काश्मीर, देखिए, बिहार is far away from काश्मीर, है ना, देखिए, किताब के जगाँ पर हम लोग बिहार को ले आते हैं, और काश्मीर ये कप का प्याला हो गया, ये चाय का प्याला, मेरी बात समझ में आ रही है, सब लोगों का, हाँ ना बूलो, अब यहां किताबों के उपर क्या रख देया गया, चाय का प्याला, कप कहा है, कप is on the books, on the books तो बोली सकते हैं, on top of the books भी बोल सकते हैं, equally correct होगा, मेरी बात समझ में आ रही है, अब जड़ा देखिएगा, यहां पर, कि अब जो है, कप कहा है, किताबों के नीचे है, लेकिन किताब और कप के बीच में फासला है, सटा हुआ दोनों नहीं है, तब अंडर का यूज़ कर रहे हैं, और ऐसे ही है, फिर कप उपर है और फासला है दोनों के बीच में, है ना, तो अबव का यूज़ कर रहे है, अब इस चीज़ को देखिए, the hands are around the cup, कप के चारो तरफ हाथ ऐसे हैं, गेरे हुए, इस around का यूज़ हम लोग लाइफ में और जगा कर सकते हैं, जैसे हम कभी-कभी, मफलर जानते हैं, मफलर आप लोग बैंगल्स पहनती हैं लड़कियां, तो बैंगल्स आर अराउंड दे रिस्ट, जबकि हिंदी में में का यूज़ करते हैं, गले में मफलर है, कलाई में चूडिया है, यहां तो में चूडिया है, ठीक है, अब जड़ा देखिए यहां पर, एक आदमी खड़ा है बस के तरह हम बूल सकते हैं, दे मैं इस इन बैक अफ द बस, इन द बैक हो गया, यहां देखिए आदमी बस के बाहर खड़ा है, तो इन फरन्ट अफ द बस है, क्योंकि बस जो है नन एनिमेट है, non animate का मतलब होता है वैसी चीजें जो जिन्दा नहीं हो मरी हुई नर्जीव चीजें हो non living thing हो तो उसके लिए in front of bus के सामने आदमी है the man is in front of the bus लेकिन वही आदमी bus के अगले हिस्से में जाके बैठ गया है अंदर है bus के तो in the front of the bus और यही अंदर पीछले हिस्से में था तो in the back होता है बारीक सा change preposition में change ला दे रहा है इसको समझना होगा अब देखे यह आदमी जो है यहाँ पर bus के बीच वाले हिस्से में अंदर बैठा हुआ तो in the middle of the bus लेकिन at the same time इस picture को देखे इस picture को देखे मतलब जरा सामिहा पर लेते है तो picture number M को देखे O को देखे और फिर P को देखे picture number M, O और P को देखेंगे हम लोग गौर से अच्छे से देखेंगे तो picture number P में भी bus के अंदर है इंसान तो picture number P में भी bus के अंदर है और M में भी बस के अंदर है उचाहे पीछले हिस्से में हो चाहे अगले हिस्से में हो चाहे बीच में हो है तो बस के अंदर ही तो तीनों इस्थिती में हम inside भी यूज कर सकते हैं man is inside the bus, the man is inside the bus, the man is inside the bus, लेकिन inside बोलने से exact bus में कहां पर ये पता नहीं चलता है, ठीक है, हाँ, in भी बोल सकते हैं, बिल्कुल सही, the man is in the bus, in the bus, in the bus, inside the bus, लेकिन अगर बताना हो पिछले हिस्से में हैं, तो in the back of बताना है कि अंदर तो है लेकिन अगले हिस्से में है तो in the front of और बताना है कि बीच वाले हिस्से में है तो in the middle of the bus अभी बस के जगा classroom हो सकता है और passenger के जगा आप हो सकते हो, teacher हो सकता है, कोई सामान हो सकता है बस के जगा classroom नहीं होके room हो सकता है, room में रखा हुआ कोई समान हो सकता है, bed हो सकता है तो ये अपने common sense से आपको relate करना है अब जरा साथ आप लोग अपना pen paper निका लिए और इस list को note करें क्योंकि हम पढ़ाएंगे इस list को बारी बारी से और आप से पूछेंगे तो अप लिस्ट में से हर heading बताते जाएगा कि हाँ ये वाला heading पढ़ाईए सर फिर इसके बाद ये पढ़ाईए तो आपके पास list लिखा रहेगा तो पड़ा पड़ा बोलते जाएगा हम उसी से पढ़ाते जाएगे चली हो गया आपको फिर से मने screen share किया अब बारी बारी से सभी heading पढ़ाई जाएगे सबसे पहला heading है two or two words इसको समझना होगा two or two words को समझना चाहते है कि नहीं बहुत आसान है बहुत ही आसान है ठीक है देखिये हम बहुत easy way में बता देंगे यदि हम बोलते है हम जी थेंक यू थेंक यू जी he is going to school going to school और एक sentence हम लिखते है he is going towards school he is going towards the school towards the school देखो जब हम बोलते है he is going to school तब ये कहा जा रहा होता है कि वो school जा रहा है school इसका destination है yes sir right और जब हम बोलते है going towards the school तो school उसका destination है कि नहीं है नहीं पता बट ये कहा जा रहा in the direction of the school in the direction of the school towards का मतलब कि जिस direction में school है उधर ही वो जा रहा है तो two or towards में फरक आपको समझ में आ गया हाना बोलो yes sir yes sir चलिए next हम लोग बढ़ते है अगला हम लोग देखते है गौर करते है two or four ठीक है गौर कीजिएगा हम example से बहुत easy way में समझाएंगे आपको बस उस example को आप अपना दिमाग में रखना है जैसे हम बोलते है you have come here you have come here आप यहाँ आए हो to learn English to learn English ठीक है तो आप जड़ा गौर से देखो कि आप two के बाद भीवन यूज कर रहे हो और आप purpose बता रहे हो है आने का हाँ या ना अपने आने का purpose बता रहे हो किस purpose से आये हो तो सीखने के purpose से ठीक है अब देखो fork से कैसे होगा you have come here you have come here किस purpose से आये हो for knowledge knowledge के purpose से आये हो लेकिन knowledge क्या है अच्छे से देखो knowledge भब नहीं है knowledge क्या है noun है noun है sir तो यहाँ for के साथ noun आता है ये भी purpose ही बता रहा है लेकिन purpose बताने के लिए जब noun का यूज़ कर रहे हो तब क्या लगा रहे हो for और जब भीवन का यूज़ कर रहे हो तब क्या लगा रहे हो to मेरी बास समझ में आ रही है ये सर्थ एक और एक्जाम्पल देखिए मजा जाएगा he was punished he was punished किसलिए for telling a lie for telling a lie आप देखो यहाँ पर for के साथ आपको before मिल रहा है मिल रहा है ना अब ये purpose नहीं बता रहा है reason बता रहा है अच्छे से पढ़के देखो उसको punish किया गया punish करने का कारण क्या था जुट बोला था उसने यस से तो हम लोग किस चीज की बात कर रहे है for के साथ before लगा के reason की बात कर रहे है purpose की नहीं अना to के साथ हम लोग first form of the verb यूज करते है purpose की बात करते है for के साथ noun यूज करते है तो भी purpose की बात करते है लेकिन for के साथ before यूज कर देंगे एट ओन, ठीक है, देखे, हम यहाँ पर दो बाते बताएंगे, आप ठीक गए तो अच्छी बात है, शीखेंगे, वावा, क्या बात है, यह एट है, एट जो बताता है, वो नियरनेस बताता है, या क्लोजनेस बताता है, ठीक है, एक इग्जामपल आप देखिये, तब आपको समझ में आएगा, सिंटेंस के फॉर्म में, लेकिन उसके पहले एक चीज़ और बताना चाहेंगे, हम, ठीक है, क्या बनाया हमने, टेबल, टेबल बना दिया, और टेबल पर हमने क्या बनाया, अभी सर्फेस के उपर रखा हुआ है ना, जी, अब दो सेंटेंसेज हम दे रहे, ठीक है, एक और चित्र हम को बनाना चाहिए था ना, बेहतर वाला, लो आज हो जाए आज, आज, ठीक है, इसमें देखो, ये पहले वाले पिक्चर में, परी बाश करएना, इसमें देखो, इसमें देखो, इसमें देखो, परी प्रश का ये जी, पाले पीक्चर में चाहिए, पर पर उसके ना, टेबल के सर्फेस पे है रखा हुआ तब on और यहां टेबल के सर्फेस में नहीं टेबल के near है तब at है आप दो एक्जामपल हम और दे रहे हैं उसमें हम कोई picture नहीं बनाएंगे कुछ नहीं बनाएंगे कि आपको अपने common sense लगाना होगा, दोनों में क्या होगा, ठीक है, at होगा क्या होगा, क्या होगा, आप सूच हो, ठीक है, someone is dot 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 the door, at the door, and the teacher is dot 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 the board, your blackboard, or he has written something dot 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 the blackboard, and the blackboard, पका, और क्या, वावा, क्या बात है, तो यह जो first है आपका, someone is, add the door, क्योंकि वो door के near होता है, ठीक है, door पे लटका वो नहीं रहता है, उसके surface पे, door उस पे लटका होता है, क्या कोई आता है तो, कि दर्वाजे के नजदीक खड़ा रहता है, और teacher जो है, बोर्ड के नजदीक होते हैं, और बोर्ड के surface पे कुछ लिखते है, उसमें on नहीं नहीं होगा, add होगा ना, यहां पड़तो है, यहां तो हम निगलती कर दी, मेरे किसी पड़ोसी के हाँ, नॉन्वेज बन रहा है, एदम खुश्बू आ रही है, एदम मस्त वाली, यह clear है सब को, शलिए, आज हो जाए, आज, at और on के बाद, हम बात करेंगे in और into की, आप बात करोगे की नहीं करोगे, यह सर जी, आज हो जाए तो आज, आज अच्छटा आप लिखते है, He is the room in the room, in? नहीं पता हुआ को, आपकी लोग जो बता दोगे मान लेंगे, He came into the room, आज हो जाए जाए, बताईए, क्या बूलिए, पहले में इन सही है, दूसरे में? इंडू, सही है, तीसरे में? इंद, वाह वाह, क्या बात है, जबर्दस्त हो आप लोग लेकिन मानना पड़ेगा, ठीक है, भ्याना कोड़ता है, अप पर डाउन, इसमें भी बताने की ज़रूरत है, क्या आप है, डाउन में? ये डाउन है, और ये अप है, इसमें आप है, सही है ना? अच्छा, चलाए, ये वाला सीखने का ज़रूरत है, इसमें, अलोग जानना तो चाहते ही होगे? आज हो जाए आज, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ अलॉंग का मतलब होता है कि उसी डियरेक्शन में मुव्मेंट जिस डियरेक्शन में बीच है मतलब बीच जैसे ऐसे मुड़ते जा रहा था वैसे वैसे आगे वो बढ़ते जा रहा था बीच के साथ ही बढ़ते जा था he was walking along the beach तो वो beach के साथ beach मतलब समंदर के किनारा समंदर के किनारे के साथ टहल रहा था तो किनारा टहलता नहीं है किनारा जिदर जिदर मुड़ रहा था उधर उधर वो भी टहलते हुए मुड़ते जा रहा था along मतलब in the same direction of the path एक रॉस एक रॉस पता है सर और एक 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 जामबल दीजिए अच्छ ठीक है ठीक है प्लीज मूव अहेड डॉड़ डॉट दर एरो मार्क अब बताईए जैसे जैसे एरो मार्क जा रहा है उसी direction में बढ़ते जाईए आगे बढ़िए किरपे आगे बढ़ें उसी direction में जिस direction में एरो का मार्क है अब तो clear है ना आगे बढ़ें एक रॉस देखिए एक रॉस के लिए हम पिक्चर बना रहे हैं समझ पाए समझ यह यह जो जमीन है टू टू डामेंशनल एरिया है और उसमें मुवमेंट हो रहा है एक तरफ से दूसरी तरफ तब एक रॉस है जैसे एक्जाम्पल ही रैन डॉट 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 द फिल्ड ठीक है ही स्वैम डॉट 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 द रिवर ठीक है मतलब वहाँ दॉट करके फिल्ड के मैदान के उस पार चला गया ही रैन एक्रोस और वह तैर करके नदी के उस पार चला गया है तो नदी हो चाहे मैदान हो फिल्ड हो वो टू डैमेंशनल एरिया है लेकिन अगर यही टू डैमेंशनल एरिया के जगा त्री डैमेंशनल हो जाएं तो थ्रू आ जाएगा वावा क्या बात है और आज के लंच में तो सिर्फ दाल भात है वावा क्या सेर बूले हैं तो सिर क्या बूला है थ्रू देखिए वेंट डॉट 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 दा फॉरेस्ट बताईए क्या होएगा फॉरेस्ट का जमीन हो गया एकस वाई एकसिस और पेड़ हो गया जेड एकसिस जैसी तीनों एकसिस आ गया तो थ्री डैमेंशनल होगा की नहीं हो गया बोलो अच्छे से साफ से लिखेंगे थोड़ा अच्छे से नहीं लिखाया था थू हना थू हम लोग फिगरेटिव सेंस में भी यूज करते हैं इस पासिंग थू एक्राइस इस पासिंग थू अक्राइस मतलब वह गुजर रहा किससे होके गुजर रहा बुरेद रहा किसे का से जर्त को से सेंस दि इस फिगरेटिव सेंस को कहते है फिगरेटिव सेंस का मतलब होता है कि आप वा इगजाक्ली वैसा नहीं दिख्था है वैस sich उसके जैसा है अब जैसे आप 3D से होके गुजर रहे हो तो वो एक एरिया है जहां से होके आप जा रहे हो तो क्राइसिस भी लाइफ का एक फेज है जहां से होके आप जा रहे हो तो इसको फिगरेटिव करते है अचा कभी कभी किसी के बारे में बोला है तुम्हारी आवाज बहुत मीठी है बोले हो की नहीं बोले हाँ ठीक है तो जब तुम ऐसा बोलते हो तुम्हारी आवाज बहुत मीठी है तो तुमने उसके आवाज को मुह में लेके चखा था क्या नहीं, फिर भी तुमने मीठी कहा ना, एक्चुली मीठा तभी पता चलता है जब मुह में लेते, लेकिन उसके आवाज को तो मुह में लिया नहीं था, फिर भी मीठा बोला, तो ये जो मीठा का फिगेरेटी वी यूज है, बात समझ में है, उसका दिल पत्थर के जैसा है, उ लेकिन हाँ पत्थर भी हाड होता है, उसके इमोशन भी बात हाड टफ हैं, वो जेनरली सुनता नहीं है किसी की, हना, नहीं, रीवर के अंदर से होके जाते तब थ्री डैमेंशनल होता है, रीवर के पानी के उपर से तैर रह होते हैं, उसकी गहराई से मतलब नहीं होती है, प्री डैमेंशनल नहीं माना जाता है, लेकिन जब सब्मरीन की बात करेंगे तब वो तो थ्रू हो जाएगा, क्योंकि सब्मरीन गहराई में होके जाता है, थ्र्ड डैमेंशन उलेता है वहां पर, रीवर का, ठीक है, तो हम लोग जब पत्थर दिल बोलते हैं, तो वहां प पत्थर से, पत्थर भी हार्ड, उसका मन भी हार्ड, बात नहीं मानता किसी का, फिगरिटी समझ में आ गया होगा ना, जिस सुर्ण, चलिए, अगेंस्ट, एक्साम्पल, अगेंस्ट हैं, खिलाफ हैं, तो आप अगेंस्ट यूज़ करते हो, तो खिलाफ का एक मीनिंग आता है, एक दूसरा और चीज़ है, एक दूसरा चीज़ है, देखो अच्छे से से सेंटियन्स को, इसका एक पिक्चर बना देते हैं, आज हो जाया है, आज हो जाया है, हम सुचते हैं, एक अच्छा चित्रकार बन जाया है, मजाक कोई नहीं उड़ाएगा, पहले हम बोल दे रहे हैं, ठीक है, कौन बच्चा हस रहे है, कौन बच्चा हस रहे है, कौन बच्चा हस रहे है, गबबर सिंग आएगा, नहीं हसो, गंदा बाद, यह अच्छी बात ही, ऐसी तारीफ करो टीचर की, कर देखो, सिडियों को थोड़ा कलर्फुल बनाते ना, लैडर कर, देखो, दीवाल से लगा के शुडिया क्याना, मजा निए उडिया, व्लगरा रहे है, व्लगरा यह भीषिल की गर जाएगा, नहीं किसी का हाथ पेट टूट जाएगा, प्लिदो, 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 सब्सक्राइब कर दोड़ी जादा नीची होगी ये सही है राइट है थोड़ा ठीक है अब देखो यही वाल है अगेंस्ट द वाल दे लेडर इसकेट अगेंस्ट द वाल दिवाल से सटा कर ये दिवाल के सहरे मजा गया सर इस को रिपीड कीजे प्लीज नहीं रिपीड करना ये सीडी पे चड़िये डिवाल डिवाल के सटा कर न तो इस तरह से दिवाल से सटा कर कोई चीज उसके सहरे रखते हैं अच्छा कभी कभी हम लोग टेबल के सहरी है दिवाल के सहरी जुक्के या अड के खड़े होते है ना सहरा लेके तो हम लोग बोलेंगे या कोई भी इज स्टेंड़िंग अगेंस दे तेबल अभी भी नहीं समझ में आया सहारा लेके अभी भी बैठे वह याशी ना याँ कि उसके बगल में हो और उससे साहरा भी ले रहे हो अगेंस्ट का मतलब राइट एट और इन पढ़ोगे मन है हम इसके साथ एक चीज और पढ़ा लेते हैं आज पढ़ लो आज होच जाए आज होच जाए देखो अट क्लॉक टाइम के साथ इन मन्थ और इयर के साथ और और अन दे और देट के साथ इन किस के किस के साथ डे और देट के साथ इतना तो सिंपल हो गया भाई अब और क्या चाहिए बताओ और क्या चाहिए सर और ज्वाइनिंग लेटर चाहिए उससे कमें नहीं होगा सर आप चाहिए जितना पढ़ाओ इप घड़ी में देखने वाला टाइम है इसलिए एट लगाया हाँ कि ना अभी देखिए इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस इंडिया को क्या मिला इन आजादी मिली कब मिली इन 1947 1947 क्या है येर है ना बो इनका यूज करा इनका यूज करा ठेक है इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस उले सार रिपीट करें आप एक्जामपल देखते तो जाओ ठीक है डॉट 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 15 अगस्त 1947 अब बताओ अब क्या होगा अब देट होगा अब आएगा ये बहुत कठीन चीज तो बिलकुल भी नहीं थी हाँ या ना बोलो यस सर्थ अब आट और इन को सिर्फ पढ़ो पढ़ लो आज तुम भी क्या याद करोगे अटाओ छोड़ो हटाओ आज पढ़ा देते आज अज़ो हज़े अब आट आट स्मॉल प्लेस्ट्रीज़। और न वीग विग था थ्यादीज चंट्रीज जी तसी राट मुझं वेंगेंगेंगे बहार स॥ good for example I live at Bihar Sharif, Bihar Sharif is a very small place I live at Bihar Sharif मेरे तरफ से कोई नवाइज भी है क्या I live in India इन इंडिया वावा क्या बात है वावा क्या बात है देखते रहो आज हो जाए आज आगी जो मेरा मन है पढ़ाने का वो है बिहाइंड और आफ्टर क्यों पढ़ाना चाहते हैं क्योंकि दोनों का इंदी मीनिंग सेम है ठीक है इवर्च क्या वाजे आ रही है वावा क्या वाजे हैं जिनके तरब से वाजे हैं वो म्यूट कर दें जिनके तरब से वाजे हैं वो म्यूट कर दें कि शॉठ में macamक्राइप अप्सरione द incredכול की बतक्राइप का कि दूद भ€Υ सर्का वßen में का SUR फिर्स्त में बहाइई अज्या आलो। फिर्स्त में बहाइई दोıl। मांन है। अप्सराइइ ड्सराइड है। वो मेंट है सर, यहां पर हेडिंग दिया हुआ है, बस वो पिक्चर से रिलेट करवा देंगे, आपको यहां पिक्चर में देख लीजे और आगे बढ़ेंगे, क्योंकि जितना जल्दी इसको फिनिश करेंगे, उतना जल्दी इसका प्रैक्टिस करेंगे यह सर, हाँ एक चीज हम बताना बूल गया है, आपकरें, बिसाइड और बाई, बिसाइड और बाई भी हम लोग पिक्चर में कर चुके हैं, हाँ यह ना बूलना, अब हम लोग करेंगे फौर और सिंस, सर, बूलिये, सर चो इन प्रेंट वालना है, वो भी फौर इन प्रेंट वालना थोड़ा बताना है, विडियो है, विपोर और इन प्रेंट वालना, अच्छा ठीक है, डेपा, दो एक्जांपल हम दे रहे, के लिए रो जाएगा, बहुत असानी से, बिफोर और इन प्रेंट के लिए, दे आर, सिटिंग, डडडड़ अस, शी वाज, स्टैंडिंग, डडड़ डड़ द मिरर, ठीक है, देखो, यहाँ पर अस जो है, परसन है, तो यहाँ बिफोर यूज करो, और द मिरर क्या है, नन अनिमेट है, मतलब, नन लिविंग तिंग है, यहाँ इन फ्रेंट अफ यूज करो, बोल चाल में लोग परसन के सामने भी इन फ्रेंट अफ यूज कर देते हैं, लेकिन यह गलत है, कतार में रहेंगे तो सब जगा, बिफोर भी कतार में सही होगा, इन फ्रेंट अफ यूज कर लो, बोल चाल में तो तुम्हारा कोई नंबर नहीं काटने वाला है भी, तुम जो भी गलत सलती यूज कर लो, है ना, जी, और रही बात बिसाइड और बाई की, बिसाइड होता है के बगल में और बाई होता है नजदीक, बगल वाला भी नजदीक है, उपर वाला भी नजदीक है नीचे वाला भी नजदीक है हाँ या ना बोलो तो बाई जो है नियरनेस बताता है बिसाइड भी नियरनेस बताता है बिसाइड एकदम बाई दा साइड बताता है बगल में और बाई क्या बताता है क्लोज टू क्लोज टू तो कहीं भी हो सकता है सिर के उपर एक्जामपल दीजिए पर जी बिल्कुल देंगे ठीक है देखिए यहां पर ए यह क्यों होड़ा देखिए A is dot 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 B अब यहां पर A और B A कहां है B के बगल में है beside है नजदीक में भी तो है अब एक और एक्जामपल देखिए मज़ा आजाएगा आपको यह A है यह B है ठीक है अब आपको beside और by में सही चुनना है A is dot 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 B क्या बोलोगे by बोलो beside तो नहीं है above है ठीक है तो by मतलब नजदीक है नजदीक बगल वाला भी हो सकता उपर वाला भी हो सकता नजदीक नीचे वाला भी हो सकता है तो by सब जग़े यूज़ हो जाएगा लेकिन beside सिर्फ बगल वाले के लिए यूज़ होगा अलो मेरी आवाज जा रही है जी यह सर फॉर और सिंस यह टाइम प्री पोजिशन है टाइम के साथ यूज़ होता है बस पहला बात दूसरा बात याद रखना कि भाई फॉर यूज़ किया जाता है पिरियड ओफ टाइम के साथ आप पहचान पाते हो पिरियड ओफ टाइम कैसे पहचाना जाता है और सिंस यूज़ होता है पॉइंट ओफ टाइम के साथ क्या पहचान पाओगे point of time को देको बहुत असान है clock time जो भी होगा वो point of time होगा और calendar में जितना भी time होगा वो भी point of time होगा इसके अलावा जो भी बचा हुआ period of time होगया so simple example देंगे तो और अच्छे से समझ में आएगी बात जितने भी चीजों को आप घड़ी या कैलेंडर में देख पाते हो सब पॉइंट आफ टाइम है और जो घड़ी या कैलेंडर में नहीं देखे जाते हैं वो पीडियड आफ टाइम है ऐसे समझो ठीक है He has been teaching He has been teaching . . . . . टू आर्स और एक और देखो He has been teaching . . . . टू अ क्लॉक पहले को फार आएगा हाँ तो दो घंटे से इस दो घंटे को आप घड़ी में नहीं देख सकते हो लेकिन इसको तो देख सकते हो ना तो यहां सिंस लगाओ जहां देख सकते हो और जिसमें नहीं देख सकते हो बहुत क्या कॉम्प्लिकेटेड है क्या नो सर नहीं लेकिन इसमें एक पॉइंट है जिसमें कोई लॉजिक नहीं है उसको आपको बस दियमाग में याद रखना पड़ेगा ठीक है फॉर है द लगा रहे लास्ट रहे या पास्ट रहे और उसके बाद टाइम रहे ठीक है और यही लास्ट द न लगा रहे सिर्फ लास्ट या पास्ट रहे और उसके बाद टाइम हो ठीक है तब यहाँ पर सिंस लगाओ इसमें कोई लॉजिक वाजिक नहीं बस यहाँ द लगा है तो फार लगेगा और दा नहीं लगा अगर बूलिए जो आपने पहली एक्जाम लिए जो फार प्लस डा लास्ट पास्ट है वहाँ पे हम फ्रॉम भी लगा सकते हैं ना देखिए फ्रॉम लगाईएगा तो इंडिया से बाहर सब जगा सही हो जाएगा ठीक है और फ्रॉम लोग एकसेश्ट कर चुके हैं इंडिया में भी बाहर इंडिया से बाहर अमेरिका है उर्यूप सब जगह पे एकड़िमिकली भी एकसेटेटथ इतना परचलन में इतना फैशन में इतना ट्रेंड में है लेकिन इंडिया भी वी पुरानी चीज़ों को लेके चल रहा है तो हम क्या पूल रहे तुमने यह सर बोला क्यों हम क्या बोल रहे तो हम यह बता है नो दो बन मों आप आप दिया जो जो तरना वच्छों को था वह कि तर्फ पूल देना है अभीट बन गया ज़गा न है चलो तो जब तो एक है अब आपको देखना यहां पर ददा लगा है ना कोई लॉजिक नहीं कुछ नहीं बस सीधा-सीधा फॉर लगा दो हो गया क्या करना है इसका और इसका कुछ कर नहीं है इसका कुछ कर ही नहीं सकते अभी देखो आगे बस हम एक पॉइंट का एक्जामपल देंगे मामला किलियर हो जाएगा he will have been working here, he will have been working here, dot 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 dot.. ना नेक्स्ट येर देखो अच्छे से कब की बात कर रहे हो अभी की की फ्यूचर की फ्यूचर की सर फ्यूचर की ठीक है तब आपको कभी भी सिंस नहीं लगाना है क्या लगाना है उसके जगह फ्रॉम ठीक है next step for or during so simple for or during अज हो जाए ठीक है he has been at his village at his village dot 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 10 days ठीक है he has been at his village dot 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 दुर्गा पुजा ठीक है बताओ किस में for होगा किस में during होगा देखो ये पीरियड है ना इतना तो पता है इसमें for लगा दो ये भी दुर्गा पुजा भी एक दिन का नहीं होता है दस दिन का होता है ये भी period है लेकिन ये पीरियड भी थे शर्टेन नेम है आया ना तब यहां during लगा दो सो सिंपल कितना आसान तरीका हो गया जानने का बस समझ में आई इन और during को देखो एकदम कोई जान ही नहीं है इन सब चीजों में बेकार में इन सब चीजों से आदमी डरता है एकदम बेकार का डर है ये बूल देते हैं आज हम He was killed . . . . the war और एक और He was killed . . . . the war In the war अब जरा गौर से समझो हो हम इन लगा दें तो भी सही और डूरिंग लगा दें तो भी सही तो भी सही तो भी कोई भी फरक नहीं पड़ेगा फरक पड़ेगा जब हम in the war लिखते हैं तो इसका मतलब है कि involved in the war involved in the war ये sense है जाएगा मतलब जब हमको ये वाला sense देना होगा तो in लगा देंगे और during the war का मतलब when the war was going on को जोड़र हो सकता यूध चल रहा था वार चल रहा था दो किस और वो घडिया दिया है मह तो डि fireplace वो इंव तो इन यूज़ करते हैं जब उस चीज में इनवाल्व वार दूरिंग खली उस पीरियड का बात करते हैं इनवाल्व है कि नहीं है इसे मतलब नहीं मेरी बात समझ में आई आगे बात करेंगे आगे क्या करेंगे बात करेंगे इन और विदीन ठीक है देखी एक्जामपल हो जाए बात करेंगे जुलाई, क्या है, नेम आफ दे मन्त है, जुलाई क्या है, मन्त है न, तब मन्त है हो जाए, या येर हो जाए, तो क्या लगाएंगे, इन, हम लोग अभी पीछे पड़े थे, पीछे पड़े थे, सब्सक्राइप, विक द्रीना क्या है, थे, तुरोगे, ये धूआ मान्त है, तुरोगे, अभी प्या राजप दिनिंव मन्त है, फ्या थे, खश मे पतकर दिनिंव मन्त है, अर एक हार आज हो जाए, ये, तुरोगे, युल थे, कम डडडड़ ए मन्त ठीक है एहां इन लगा देते हैं ये तो सही है ही ये भी सही है ये भी सही क्या फर्रक है दोनों में भाई तो समझो विदीन ए मन्त जब आप लिखते हो ठीक है इसका मतलब होता है एक महिना खतम हो उससे पहले ही ठीक है और इहां पर इन ए मन्त का मतलब आ जाता है फ्यूचर है ना इसी लिए फ्यूचर के लिए स्पेसल ही है ठीक है तब इसका अर्थ आ जाता है आफ्टर ए मन्त मेरी पास समझ में आई है मेरी बास समझ में आई है मुले हाँ या ना थी सर अगर एक्जाम में आप होगा हम वह भी वी दिन अगर लिखेंगे या तो वह एक्जाम में एक और सेंटेंस यह क्लियर करेगा ढूं कि रमीज्वले यशाल मजा आ रहे हैं? मुझा, रहे हैं सिर्फ मजा के लिए आते हों? नहीं तो बहुत ज्यादा मज़ारा रमीज को रमीज को बहुत ज्यादा मज़ारा गिलेन सर्थ मैं थोड़ा बीजी हूँ वहां च्छे दिन में फिक्जों हो जाऊंगा इसले मुटी रहता हूं लेकिन अच्छा है टेक्नोलाजी ना आप बीजी होते भी पढ़ाई कर रहे हो राइट विलकुल सर्थ हम लोग के जमाने में ऐसा नहीं था रमीज शीमू और रजनी सब लोग सुनें कि मेरे जमाने में ऐसा नहीं था जब हम स्टूडेंट थे तो लिटरली आपको मतलब क्लास में प्रिजेंट होना ही है फिजिकली वहां पे तब ही आप पढ़ सकते हो टीचर से अभी कितना कन nearestでは unless the technology ने हमारी life को दम सही में किया बरासक agtbola दी आइस धुनिया को heaven बड्टथ था सेम टाइम टेक्नोलजी कुछ लोगों के कॉमा क्उमा मतलब cया जब हो एक तो कुछ लोगों के हम चली गई है तो तो खीनियों की लाइफ यह भी बन रही है अब यही mobile और इंटरनेट का यूज करके अनापसनाप चीजें भेज देते हैं लोग किसी को वाटसैप पे या फिर किसी का एकाउंट है कर लेते हैं तो गलत तरीके का गलत दिमाग और गलत सोच वाले इंसान रहेंगे वो अच्छी चीजों को भी गलत बना के रख देंगे कोविड 19 आचा कोरूना कोरूणा भी ए का गलत ही यूज का है नतिजा on बिल्कुल बोलरे यह वो तो बहुत बड़ा चीज हो गया ना चोटे लिवल पर भी देखो टेक्न嗎 टेकनोलोजी क्या है यह सब टेकनोलोजी एक दूसरे से कॉंटक्ट करने के लिए लड़कियों करना हम मढ़ लेकर परिशान करना सुरू कर देता है हासिल कुछ नहीं होना है इससे इमेज खराबी होगा रेपिटिशन खराबी होगा लेकिन करेगा क्योंकि सोची वैसी है उसकी तो टेकनोलोजी बनाया गया अल्टिमेटली सोचके कि सबका अच्छा हो लेकिन कुछ गलत हांतों में चला जाता है फिर उसके बाद तो फिर हल हो जाता है एक दो चले इन और आफ्टर को देखते है ठीक है विल गो तो इस विलेज ड़ट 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 ओनलाइन क्लास तो मतलब कहीं कलपना में भी दूर दूर तक नहीं था हम लोग जब स्टूडेंट थे तो और आप लोग कहां कहां बैठे हो और हम कहां बैठे हैं इंडिया के किस हिसे में हम हैं किस किस ह पढ़ाई करें, in fact, more convenience, अभी आपने कुछ दिन पहले बताया कि कास्मीर में बर्फबारी हो रही थी, तो बर्फबारी में आप निकल के कैसे जाओगे, क्लास में, लेकिन फिर भी पढ़ रहे हो घर में बैठ के आराम से, और भी टीचर कहा है, बिहार में, और आप कहा हो बै विलेज, a month, he went to his village, dot, dot, a month, ठीक है, अभी देखे, टेंस का खेल है, यहाँ पे कौन सा टेंस आपको दिख रहा है, future, future, sir, और यह कौन सा टेंस है, बताये, past, sir, past है, future है, तो in लगाओ, और यहाँ पर कोई भी दूसरा टेंस है, तो after लगा दो, अर्फ दोनों का एक ही है, meaning दोनों का एक ही है, first, may he will go to his village, in a month, मतलब वो एक महिने के बाद जाएगा, और second वाले में भी अर्फ वही आ रहा है, कि वो एक महिने के बाद गया, मेरी बास समझ में आईए आपको, यस सर, बस आज के लिए इतना ही छोड़ दीजे, बाकी चीज़े अब हम लोग, next day करेंगे, तब तक के लिए, अल्विदा, शुक्रिये, थैंक यू सर, विल्कम,